श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है, इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत प्रभावित करती है, और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है, तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं, इस दिन चंद्रमा आपकी कुणली में, अश्टम भाव में गोचर करेंगे, ये दिन आपके प्रभावित करती हैं, इस दिन को आपको अचानक से धन प्रापति हो सकती है, आपका रुका हुआ पैसा इस दिन आपको मिल सकता है, अगर आप विदेश जा कर सेटल होना चाहते हैं, तो इस दिन शुरवात कर शकते हैं, जो लोग आयस्के एक्जाम देना चाहते हैं, competitive exams के लिए तेयारिया कर रहे हैं, पढ़ाई से जुड़ी कोई नई शुरुवात करना चाहते हैं, तो दिन आपके लिए अनुकुल रहेगा, इस समय में स्वास्ति का ख्याल आपको जरूर रखना है, बिमारिया आपको घेर सकती है, वात्रो ग्रक्त विकार आध की किसी से इस दिन लड़ाई हो सकती है, घर परिवार में शान्ति बनाये रखने की कोशिश जरूर करें, इस समय में यात्राए संबल कर करनी होगी, यात्राओ में रुकावटे आने की संभावना है, यात्राओ में चोट लगनी की भी संभावना है, दोस्तो इस समय में या करतियों के लिए उपाय करना इस समय में जरूरी है क्यूंकि इस दिन अगर कोई exam या competition आती है तो मेहनत ज्यादा करनी होगी तब जाकर आपको फलकी प्राप्ति हो सकती है इस समय में अपने कारेक्षेत्र में आपको धैरे रखना चाहिए इस समय में काम का बोजा भी आप प जादा रह सकता है सभाव में चिर्चिडाहट नजर आएगी आपको भी क्रोध से बचना होगा संतान या फिर आपके दामपतिसुक में कुछ परेशानिया भी इस समय में आ सकती है जिसकी वज़े से आप इस समय में मानसिक चिंताओं में घिरे रह सकते हो इस समय में अपन सकता बरतनी जरूरी होगी कोई भी काम बिना देखे बिना परखे ना करें दोस्तो इस दिन आपके स्वभाव में काफी उतार चड़ाव देखने को मिलेगा आप इस दिन निगेटिविटी से घिरे रह सकते हो किसी भी काम में आपका पूरा मन नहीं लगेगा इसलिए उप जाही रहेगा दोस्तो अगर इस दिन आप घर से किसी काम के लिए निकलते हो तो चार हरी इलाइची अपने जेब में ले लिजे इससे आपको फाय्दा होगा अगर आप इस दिन हरी मुंकी दाल इलाइची या हरे कपड़े का दान करते हो तो भी आपके लिए अच्छा रह कामों में सफलता मिलेगी और मन शांत रहेगा इस दिन मंदिर में भगवान का दर्शन करने जरूर जाए और मंदिर के मुख्य गुलक में एक रुपय का सिक्काद जरूर डाले दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली म बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे आई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्र यह आमना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल agencies अपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रहभावित करती है हमारे चीवन को प्रहभवित करती है और उन्ह चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके ल अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के च्छत को पूरी तरह से साप रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं हो आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमा आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदला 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 थपर Satan को रखसा है चुछहолот बदला है हमारे लिए घर लिए लवापड़ सुछवधना झाल बदला और दोस्तों कनदाूत्ने कुछबादस को घर बु straw को धाल एक उार दो पालता।